जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आपको पांच में से दो संकेत भी दिखाई दें तो आप समझ लीजिए कि आपका समय बदलने वाला है। जब भी इंसान का शुभ समय बदलता है या इंसान पर कोई परेशानी आने वाली होती है तो ईश्वर हमें पहले से ही संकेत देते हैं। जो हमारे इष्ट देवता होते हैं, वो जो हमारी रक्षा करते हैं, वह हमें संकेत देना शुरू कर देते हैं। आज मैं आपको ऐसे ही पांच संकेत के बारे में जानकारी दे रहा हूं। अगर ये पांच संकेत आपको नजर आते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपका समय जल्दी बदलने वाला है, जल्दी ही आपकी मनोकामना पूरी होने वाली है और पुत्र रत्न की आपको प्राप्ति होने वाली है, बच्चे की किलकारी आपके घर में गूंजने वाली है, साथ ही धन का आगमन आपके घर में होने वाला है। इसमें से अगर कोई भी संकेत आपको नजर आए, लेकिन एक चीज का ध्यान रखें, कई बार ऐसा होता है कि जब हम सोते हैं, जिस चीज का हम विचार करते हैं उससे रिलेटेड हमें स्वप्न संकेत मिलते हैं। लेकिन अगर आप कुछ सोच के नहीं सोए हैं और सुबह के समय ब्रह्म मुहूर्त में आपको ये स्वप्न आते हैं, संकेत मिलते हैं या रियल में आपको ये संकेत मिलते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि जरूर आपको पुत्र रत्न की प्राप्ति होने वाली है। गर्भवती महिला, गर्भवती महिला को अगर सुबह के समय, सुबह के समय जब तीन से और पांच के बीच में अगर उसको भगवान शिव के दर्शन होते हैं, ये एक बहुत ही अच्छा और शुभ संकेत है। यानी भगवान शिव के आशीर्वाद की मुद्रा में अगर दर्शन होते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपको पुत्र की प्राप्ति होने वाली है। और वह भी भगवान शिव के साथ में अगर भगवान गणेश जी या भगवान कार्तिकेय हों तो आपको निश्चिंत रूप से पुत्र की प्राप्ति होने वाली है। दूसरा है गौ माता। अगर सुबह के समय आपको गौ माता दिखाई दे या आपके दरवाजे पे गौ माता आती है तो आप समझ सकते हैं आप स्वप्न में सो रहे हैं और आपको दिख रहा है कि आपके दरवाजे पे गौ माता आ रही है, वह आवाज लगा रही है कुछ खाने के लिए, तो आप समझ सकते हैं कि देवताओं का आपके घर में वास हो चुका है, देवीय शक्ति आपके घर में निवास कर चुकी है और अब आपका समय जल्दी ही बदलने वाला है, पुत्र और संतान का सुख आपको मिलने वाला है। तीसरा, अगर स्वप्न में आपको भगवान कृष्ण के दर्शन होते हैं, उनके बाल रूप की फोटो के दर्शन आपको होते हैं, अगर आपके हाथ से दीपदान रात में होता है, आप मानो भगवान कृष्ण के सामने दीपक जला रहे हैं, जलता हुआ दीपक आपको नजर आ रहा है स्वप्न में, तो यह शुभ संकेत माना जाता है। माना जाता है कि कुल का दीपक आपके घर में आने वाला है, यानी पुत्र को कुल का दीपक कहा जाता है। अगर स्वप्न में आप दीपक जलता हुआ नजर आपको आता है, यह संकेत आपको मिलता है, तो निश्चिंत रूप से ही आपकी पुत्र की मनोकामना पूरी होने वाली है।
अगर आप स्वप्न में भगवान शिव के दर्शन कर रहे हैं या उनकी पूजा कर रहे हैं, मानो आपको शिवलिंग के दर्शन हो रहे हैं, आप उनको पंचामृत से अभिषेक करा रहे हैं या पुष्प चढ़ा रहे हैं और कोई भी पुष्प अगर वहां से गिर करके आपकी झोली में आ जाता है तो ये शुभ संकेत माना जाता है। दोस्तों, चींटियों का घर में आना भी शुभ माना जाता है। अगर अचानक से चींटियों का झुंड आपके घर में नजर आए और वह तेजी से चलती हैं जो एक साथ, तो यह माता लक्ष्मी का प्रतीत माना जाता है कि अब कोई शुभ संकेत मिलने वाला है या धन का आगमन होने वाला है। स्वप्न में अगर आपको बालाजी महाराज के यानी भगवान हनुमान जी के दर्शन होते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपका कष्ट निवारण होने वाला है। वहीं दोस्तों, फल और सब्जियों से भी पुत्र प्राप्ति का संकेत माना जाता है। मानो आपके स्वप्न में आप लौकी जो घिया होता है वह देख रहे हैं, आप बैंगन देख रहे हैं, आप आम देख रहे हैं या आपकी झोली में कोई इन चीजों को डाल रहा है तो यह भी पुत्र प्राप्ति का संकेत माना जाता है। यह संकेत बहुत ही शुभ होते हैं और ज्यादातर सही निकलते हैं। स्वप्न में आपको भगवान गणेश के बाल रूप के दर्शन होते हैं और हाथ में वह मोदक लिए हुए होते हैं और आप भगवान के पूजा कर रहे हैं और हरी दुर्वा उनको अर्पण कर रहे हैं स्वप्न में, तो यह आपके इच्छा पूर्ति का संकेत माना जाता है कि शीघ्र ही आपकी पुत्र की मनोकामना, धन की मनोकामना और नौकरी की मनोकामना पूरी होने वाली है। तो यह संकेत अगर आपको नजर आते हैं तो निश्चित रूप से ही आपकी मनोकामना पूरी होने वाली है। वही भगवान कृष्ण के बाल रूप की एक फोटो भी आप अपने घर में लगाएं। आप अपने बेडरूम में भगवान कृष्ण के बाल रूप की फोटो जरूर लगा करके रखें, जिससे आपको उनके दर्शन हो सुबह सुबह। यह बहुत ही शुभ माना जाता है। सोते समय, उठते समय भगवान के मंत्रों का जाप करें, उनकी पूजा करें, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना शीघ्र पूरी हो जाएगी। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओम नमः शिवाय।